नमस्ते प्यारी बच्चों स्वागत है आपका रामरूप सर्मा चैनल पर आज की जो वीडियो का परपज है वो कमपार्टमेंट जो एक्जाम जिन बच्चों को देने उनके एडमिट कार्ट सीबी एसी ने रिलीज कर दियें कमपार्टमेंट जोलाई 2019 यानि की 2 जोलाई से जो एक्जाम होने वाले अगर आप प्राइब्ट कार्ड को अपने को नैट से निकालेंगे मैंने कुछ step दिये हैं उन्हें आप ध्यान से follow करें सबसे पहले cbse की official website cbse-nick.in पर जाईए उसके बाद में उसमें in focus में online admit card for private candidate for compartment 2019 उसको आप click करिए उसके बाद में online admit card for private candidate को click करिए क्योंकि जो school login है वो तो school का मतलब का काम है वो तो अपने आप school वाले निकाली लेंगे फिर admit card पर जाएए जब आप admit card पर जाएंगे तो आपकी screen कुछ इस तरीके की हो जाएगी वहाँ पर आप select करिए कि आप other regions हैं या दिल्ली region से हैं तो मान लीजी आप दिल्ली region से हैं तो दिल्ली को select करिए उसके बाद में आपने जब admit card का compartment का form भरा होगा तो आपको एक application number मिला होगा आप वो application number डालिए और previous roll number डालिए और अपना नाम डालिए proceed जैसे ही आप करेंगे तो आपका admit card स्क्रीन पर आजाएगा आप उसे print कर लेंगे और उसे समाल के रखेंगे वो admit card ही आपको exam में लेके जाना होगा उसमें सभी चीज दी हुई होगी कि आपका center कहां पर है कितने बज़े आपका exam होगा किस date में exam होगा वो सारी जानकारी उसमें पहले admit card की तरह ही होगी तो फिर दुबारा मैं बता रहा हूँ class 10 और class 12 के सभी के admit card cbsc board से जो भी वच्चे compartment देने जा रहे हैं उनके admit card cbsc ने release कर दिये हैं regular candidate school से admit card receive करेंगे और जो private candidate हैं वो इस तरीके से अपना admit card निकालेंगे मेरे channel को subscribe जरूर करिए क्योंकि अब आपने ऐसा लग रहा है subscribe करना छोड़ दिया है क्योंकि आगे आगे ऐसी ऐसी बहुत सारी जानकरी में देता रहूंगा और वीडियो को share करिए ताकि सभी बच्चों को पता लग जाए और अपना target से कर लें thank you very much all the very best